काशिपूर में बनविवाग के टीम ने मुख्विर की सूचना पर पच्छों की तसकरी कर रहे एक व्यक्ति को गिरफतार करने में सफलता हासिल की है बता दे कि काशिपूर के आईटी आई थाना छेतरी नवासी संजीत कुमार दुआरा ग्राम खड़कपूर देविपूराम से कच्छों को खरीद कर कुंडेश्वरी छेतर में बेचने के लिए ले जाया जा रहा था कच्छों की तसकरी की सूचना बनविवाग को मुख्विर से मिली सूचना मिलते ही पन विवाग की टीम ने कच्छों की तसकरी कर रहे आरोपी को आई जीएल प्यक्तरी के समीब घेरबंधी करते हुए गिरफ्तार कर लिया जिसमें बन विवाग के टीम को आरोपी के पास से दुल्ला पढ़ जाती के तीन कच्छों प्राफ हुए है टीम ने आरोपी के खिलाग बन जीव अधिनियम के देहत कारेवाही करते हुए मुकदमा दर्च किया है और आरोपी को नियाले भेजा जा रहा है बन शेत्र अधिकारी अब इलाज सुदीर सक्पेने ने बताय कि कच्छों को सुरक्षित इस्थान पर छोड़ा जाएगा औ इसके बाद अग्रीम कारेवाही अमल में लाई जाएगा कर रहा है और कौन करता है कितने कच्छों थे कब से कर रहे हुए आप कैसे कैसे फसा दिया और कौन साथ में थे यह कच्छों तीन है और इनको आइजियल रोड काशिपूर से बरामत किया गया एक जिसमें मुल्जिम संजीत कुमार स्वनाव पच्चु और एक मोटो साइकल यूके 06 वाई सत्तर श्यासट वरामत किया यह बोरवे में पच्छों लेके जा रहे थे खुष द्वारा हमको इस उतना मिली कि एक ब्यक्ति यहां से वह जा रहा था हम उसकी घेरवंदी करके उसको उस मोड़ पर पकड़ लिए आगे की कारवाई अब इसको हम अभी इसका मेटकल कराके म अब यह पूस्तावत में अभी जब हमको यह प्रकास में आया है कि यह दूसर्य व्यक्ति का नाम ले रहा तो अब हम इसको अपने उससे चांच करेंगे कि व्यक्ति मतलब सच बोल ला है कि जूट बोन लाए तो फिर आगे जाके हम भी इसकी तहकीकात कर रहे हैं कि क्या क् में क्या तो यह है कि पहले इसको हम वो जो कर्षिम लेकर वहां बेजने की त्यारी कि यह हमको करीब आज से 20 दिन पहले से हमको यह सूचना मिल लई थी तो हमने यह कुंडेशी रूड हो गई और आपके कई के जगे हमने अपने-पने स्टाफ को उनको लगा रखाता है तो य यह कल हमको सूचना मिली कि यह वहां से मोट साइकल द्वारा आ रहा है तो हमने उसको वहां पर बड़ी मुश्किल से इसको को किया तो इसके कट्टे में दो कचुए तीन कचुए जिन्दा बरामत की